तो भाई लोग कैसे हो सभी, आप सभी का स्वागत है एक और न्यू वीडियो में। एंड आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को ZeroxFF जैसा हाई क्वालिटी थंबनेल बनाना सिखाने वाला हूं, वो भी इजी वे में आप लोग अपने एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर इस टाइप का थंबनेल बना पाओगे। कैसे बनाना है वही मैं आज की इस वीडियो में आप लोगों को सिखाऊंगा। एंड भाई लोग कौन सा मिस्टेक आप लोग कर रहे हो जो कि आपको नहीं करना है, अवॉइड करना है, वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव है, वीडियो को एंड तक अच्छे से वॉच करना। अब गाइस सबसे बड़ा जो मिस्टेक आप लोग करते हो वो है वीडियो को अच्छे से ना देखना, जो कि मैं बनाता हूँ।
बात तो सही है।
एंड इसके साथ साथ ZeroxFF का कोई भी थंबनेल अंधाधुन कॉपी करना, आपको कॉपी नहीं करना है गाइस, आपको उस थंबनेल से आइडिया लेना है एंड उस टाइप का ही आपको थंबनेल बनाना है। टाइप सेम रहेगा पर कॉपी नहीं करना है, डिट्टो कॉपी किसी का भी नहीं करना चाहिए। अपना एक ब्रांड बनाना चाहिए, क्योंकि आपका एक खुद का यूट्यूब चैनल है एंड उसको आप लोग एक ब्रांड बना रहे हो, तो वहाँ पर किसी का भी अंधाधुन कॉपी करना नहीं चाहिए, ठीक है गाइस। एंड गाइस अगर आप लोगों को खुद का रेंडर भी बनाना है ZeroxFF जैसा, मतलब आप लोग चाहते हो कि खुद के कैरेक्टर से ही ZeroxFF जैसा थंबनेल आप लोगों को बनाना है, तो आप लोग कमेंट करना, मैं बता दूंगा किस टाइप से आप लोग खुद का रेंडर बना सकते हो खुद के कैरेक्टर से। एंड गाइज आज की इस वीडियो को बहुत ही केयरफुली देखना। आज का ये वीडियो देखने के बाद सभी डाउट्स क्लियर होने वाला है, तो जो भी चैनल पर न्यू आ रहे हो सब्सक्राइब कर लेना एंड इसी के साथ साथ बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर देना। वीडियो को एक लाइक करना, कमेंट में बताना कैसा लगा आज का वीडियो। तो चलिए गाइज आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो भाई लोग सबसे पहले आप लोगों को पिक्सल लैब एप्लीकेशन को ओपन करके टेक्स्ट को डिलीट कर लेना है। एंड टेक्स्ट को डिलीट करने के बाद आप लोगों को इंपोर्ट के ऊपर क्लिक करना है एंड आप लोगों का जो रेंडर है उसको यहाँ पर ऐड कर लेना है आपको, ठीक है। एंड आपको यहाँ पर कलर पे चले जाना है एंड ब्लैक कलर चूज कर लेना है। एंड अभी स्ट्रोक पे जाके आप लोगों को डार्क ब्लू चूज करना है एंड शेडो पे जाके आप लोगों को light blue and blur radius को फुल करना है एंड इनर शेडो पे भी light blue and blur radius को फुल करके ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड करके हम इसे सेव कर देंगे। तो भाई लोग अभी हम लोग टेक्स्ट बनाएंगे, तो टेक्स्ट के लिए आप लोगों को एक पीएलपी मिल जाएगा, वो पीएलपी आप लोगों को ऐड कर लेना है। डाउनलोड लिंक आप लोगों को pin comment में मिल जाएगा। तो आप लोगों को अपना टेक्स्ट पहले लिख लेना है एंड आप लोगों को ये वाला फॉन्ट का भी डाउनलोड लिंक दे दूंगा, तो फॉन्ट को आप लोगों को ऐड कर लेना है, ठीक है। एंड ऐड करने के बाद अभी यहाँ पर आपको पूरा टेक्स्ट को नहीं लिखना है, थोड़ा सा टेक्स्ट लिख के बेंडिंग में चला जाना है, मतलब कि कर्व में, एंड उसको यहाँ पर प्लस फिफ्टीन कर देना है एंड उसको कॉपी कर लेना है एंड यहाँ पर बाकी का टेक्स्ट आप लोगों को लिख देना है, ठीक है। एंड इसको भी आप लोगों को कर्व पे चले जाना है एंड कर्व पे जाकर आपको इसको माइनस फिफ्टीन कर देना है, बिल्कुल इस तरीके से देख सकते हो बहुत अच्छे से हमारा बेंड हो चुका है टेक्स्ट। अभी ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड करके हम इसको सेव कर लेंगे।
तो भाई लोग इतना काम करने के बाद PicsArt एप्लीकेशन को ओपन करके एक ब्लैक कलर का बैकग्राउंड सिलेक्ट करना है, क्रॉपिंग में जाना है, सिक्सटीन इस टू नाइन सिलेक्ट कर लेना है। एंड अभी गाइज आप लोगों को ऐड फोटो के ऊपर चले जाना है एंड यहाँ पर आप लोग को रेंडर को ऐड कर लेना है सबसे पहले तो, ठीक है। तो रेंडर को ऐड कर लेंगे एंड रेंडर को आप लोग अपने हिसाब से मतलब एडजस्ट वगैरह कर लेना। एंड अभी गाइज इरेजर वाला ऑप्शन के ऊपर चले जाना है, ऑपेसिटी हार्डनेस को डिक्रीज करके आप लोगों को यहाँ पर हल्का हल्का इरेज करना है रेंडर के नीचे वाले पार्ट में। देख सकते हो मैंने ऑपेसिटी एंड हार्डनेस को डिक्रीज करके नीचे वाला पार्ट इरेज कर लिया है। एंड इतना काम करने के बाद आप लोग को एडजस्टमेंट में चले जाना है एंड कैरेक्टर का एडजस्टमेंट कर देना है। आप लोग अपने हिसाब से रेंडर का एडजस्टमेंट कर लेना, ठीक है। Brightness, contrast, saturation, highlights and shadows को छेड़खानी करना है, ठीक है, आप लोग अपने हिसाब से कर लेना है। इतना काम करने के बाद फिर से आप लोग को ऐड फोटो में चले जाना है एंड जो कैरेक्टर ग्लो हमने पिक्सल लैब पर बनाया था उसी को यहाँ पर ऐड करके आप लोगों को बेंट पे जाके इसको ऐड के ऊपर क्लिक कर देना है। एंड इतना काम करने के बाद इसका ह्यू वगैरह चेंज करके रेंडर के नीचे वाले पोर्शन को हमें इरेज कर लेना है कुछ इस टाइप से, जैसे मैं कर रहा हूँ आप लोगों को भी कर लेना है। सेम हम इस रेंडर पे भी करेंगे, आप लोगों को ब्लेंड पे जाके ऐड के ऊपर क्लिक करना है, फिर आप लोगों को इरेजर सिलेक्ट करके नीचे वाला पोर्शन इरेज कर लेना है रेंडर का, मतलब कि कैरेक्टर ग्लो का। एंड इसका ह्यू अभी मैं चेंज कर रहा हूँ, आप लोगों को भी चेंज कर देना है, ठीक है। सो इतना काम करने के बाद देख सकते हो गाइज मैं फिर से इरेजर में आया हूँ, थोड़ा आ, हाथ का पोर्शन भी मुझे इरेज करना था तो मैं वो भूल गया था, तो इसलिए मैं आया हूँ एंड इरेज कर दिया मैंने। अभी गाइज ऐड फोटो के ऊपर क्लिक कर देना है एंड आप लोगों को ये वाला इफेक्ट मिल जाएगा। आप लोग जस्ट ऐड कर लेना सिंपल सा एंड यहाँ पर मूव डाउन कर देना है। एंड यहाँ पर गाइज आप लोगों को ह्यू को चेंज कर देना है, जैसे कि हमने कैरेक्टर ग्लो जिस कलर में दिया है उसी कलर में हमें इफेक्ट को दे देना है, ह्यू वगैरह चेंज करके उसी कलर में इफेक्ट का कर देना है हमें। एंड इतना करने के बाद इसको मूव डाउन करके रेंडर के पीछे तो हमें भेजना ही है एंड इसके साथ हमें इरेजर वाला आइकॉन के ऊपर क्लिक करके इसे इरेज भी कर लेना है रेंडर के अकॉर्डिंग। एंड इतना काम करने के बाद सेम चीज़ हमें इस साइड में भी करना है, हमारा मेन कैरेक्टर वाले रेंडर में भी करना है, तो इसको भी हमें मूव डाउन करके कैरेक्टर के पीछे भेजना है एंड ह्यू इसका चेंज कर देना है, जैसे कि हमने कैरेक्टर ग्लो दिया था। अगर आप लोग कोई और कलर में इसको करना चाहते हो तो उस कलर में ही आप लोगों को मतलब रेंडर को यहाँ पर कैरेक्टर ग्लो देना है एंड इफेक्ट को भी उसी कलर पे देना है, ठीक है। सो इतना काम होने के बाद अभी हमें ये वाला इफेक्ट को ही डुप्लीकेट मारना है एंड ये जो तलवार है ना इसके ऊपर भी थोड़ा इफेक्ट हम लोग दिखाने वाले हैं, तो इसके ऊपर इस तरीके से प्लेस कर देना है एंड बाकी का पोर्शन हमें इरेज कर लेना है, जो पार्ट हमें नहीं चाहिए वो पार्ट हमें इरेज कर लेना है, ठीक है। एंड इतना काम करने के बाद गाइज हमें यहाँ पर ऐड कर लेना है इस तरीके का एक बैकग्राउंड, ठीक है। तो ये बैकग्राउंड आप लोगों को ऐड कर लेना है एंड इसको मूव डाउन कर देना है, ठीक है। मूव डाउन करके इसको यहाँ पर इस तरीके से रोटेट वगैरह कर देना है आपको एंड इफेक्ट्स पे चले जाना है, कलर्स पे जाना है एंड कलराइज के ऊपर क्लिक कर देना है एंड ये वाला कलर आपको वैसे ही मिल जाता है। तो आप लोग को जस्ट सिंपल सा ये काम करना है। एंड अभी गाइस आप लोग को इरेजर वाले आइकॉन के ऊपर चले जाना है एंड जहाँ जहाँ पर हमें ये वाला इफेक्ट नहीं चाहिए हमें वहाँ वहाँ पर इरेज वगैरह कर लेना है, ठीक है। तो आप लोग अपने हिसाब से इरेज वगैरह करना, मेरे को जहाँ जहाँ पर नहीं चाहिए था मैंने इरेज कर लिया है, कुछ इस टाइप से लग रहा है। एंड अभी गाइस फिर से ऐड फोटो के ऊपर चले जाना है एंड लाइट पीएनजी को ऐड करके मूव डाउन करके रेंडर के पीछे भेज देना है, ह्यू को चेंज कर लेना है, ब्राइटनेस को इंक्रीज कर लेना है लाइट पीएनजी का। एंड गाइज इसको हमें थोड़ा बहुत इरेज वगैरह करना है, ठीक है। जहाँ जहाँ पर हमें ये लाइट वाला इफेक्ट नहीं चाहिए, ज़्यादा हो रहा है उस पार्ट में हमें इरेज करना है, ठीक है। जहाँ पर ज़्यादा हो रहा है नहीं चाहिए उस पार्ट में। एंड इतना काम करने के बाद फिर से लाइट पीएनजी ऐड करेंगे जो कि मेन रेंडर पे जाएगा, ठीक है। एंड इसको भी मूव डाउन कर देना है। एंड यहाँ पर गाइस फिर से सेम काम करना है, ब्लेंड पे जाके ऐड के ऊपर क्लिक कर देना है एंड एडजस्टमेंट में आके ह्यू को चेंज करके ब्राइटनेस को इंक्रीज कर देना है, ठीक है। तो इतना काम करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो गाइज लिमिट रीच हो चुका है। तो अभी हमें इसको सेव कर देना, फिर से ऐड फोटो करना है, ठीक है। बहुत सारे बंदे ये पूछते रहते हैं कि लिमिट तो रीच हो गया है तो हम कैसे ऐड करें, तो आपको कुछ नहीं करना, सिंपल सा सेव कर दो, उसके बाद जो ऐड करना है उसको ऐड करना, ठीक है। तो अभी गाइज मेरे को कोई स्ट्रीमर वाला रिएक्शन नहीं मिला है एनजी मिकी का, तो मैंने यही वाला ही उठा लिया, ठीक है। तो ये किसका है मेरे को पता नहीं, एज ए एग्जाम्पल इसको आप ले लो कि आप अपने थंबनेल में एक स्ट्रीमर रिएक्शन भी ऐड कर रहे हो, ठीक है, वो मान के चलो, ठीक है। तो आपको उसमें कैसे क्या एडिटिंग करना है वो देखो। तो सेम तरीके से आपको कैरेक्टर ग्लो भी बना लेना है पिक्सल लैब में, जैसे हमने रेंडर का बनाया था। एंड यहाँ पर इसका ह्यू वगैरह भी चेंज कर देना है एंड कुछ इस टाइप से आप लोगों को कर देना है, जैसे कि हमने पहले भी किया है, ठीक है। एंड अभी लाइट पीएनजी को भी ऐड कर देना है एंड इसका भी ह्यू हमें चेंज कर देना है एंड अभी ब्राइटनेस को भी इंक्रीज कर देंगे हम लोग। एंड इतना कम करने के बाद जो इफेक्ट हमने रेंडर के पीछे दिया था वो इफेक्ट हम लोग यहाँ पर भी देंगे, कोई भी मतलब वो नहीं है, जो हम जो चीज़ हमने रेंडर पे किया था यहाँ पर भी सेम चीज़ करेंगे, बस यहाँ पर थोड़ा इरेज वगैरह कर देना है आपको, ठीक है। कुछ मतलब इस टाइप से इरेज वगैरह कर देना है। एंड इतना काम करने के बाद गाइज आप लोग को जो टेक्स्ट हमने बनाया था तो वो टेक्स्ट आप लोग को ऐड करके आप लोग को शेडो वगैरह दे देना है आपके हिसाब से, ठीक है। तो आप अगर यहाँ पर शेडो नहीं भी देना चाहते हो तो कोई कोई बात नहीं, आप लोग शेडो वाला पार्ट स्किप भी कर सकते हो। अगर देना चाहते हो तो आप लोगों को इस तरीके से देना है, ठीक है, जैसे कि मैं दे रहा हूँ। अभी भाई लोग इतना काम करने के बाद आप लोगों को आपका थंबनेल में जहाँ पर भी लग रहा है कि टेक्स्ट आपका सही बैठेगा, अच्छा लगेगा वहाँ पर टेक्स्ट को रखने से, आप लोगों को वहाँ पर अपने टेक्स्ट को रखना है, मतलब सेट करके देखना है अच्छा लग रहा है कि नहीं, ठीक है। तो अभी गाइज हमें यहाँ पर ही रखना है टेक्स्ट वगैरह। अभी जो वर्सेस वाला था ना, इसका हमें एडजस्टमेंट में चले जाना है। एंड यहाँ पर ह्यू को हमें चेंज कर लेना क्योंकि ये थंबनेल के अकॉर्डिंग नहीं लग रहा है कलर। अभी गाइस ये ठीक है, देख सकते हो ये वाला कलर थंबनेल के अकॉर्डिंग सही लग रहा है वर्सेस का भी। एंड अभी यहाँ पर आप लोगों को ये वाला लाइट मतलब पार्टिकल मिल जाएगा, सॉरी गाइस पार्टिकल मिल जाएगा आपको। एंड इसको गाइस आप लोगों को रोटेट कर देना है कुछ इस टाइप से। एंड ह्यू इसका चेंज कर लेना है, ब्राइटनेस को थोड़ा सा बढ़ाना है, कॉन्ट्रास्ट को बढ़ा देना है प्लस ट्वेंटी फाइव तक, या फिर आप लोगों को अपने हिसाब से बढ़ा देना है, ठीक है। तो मैंने प्लस इलेवन रखा था। तो इतना काम करने के बाद आप लोगों को गाइस एक्स्ट्रा पार्ट को इरेज वगैरह कर लेना है। जो पार्ट यहाँ पर रेंडर के ऊपर आ रहा था उस पार्ट को आप लोगों को इरेज कर लेना है, ठीक है। एंड इतना काम करने के बाद गाइज यहाँ पर आप लोगों को एफएक्स के अंदर जाना है एंड ब्लर के अंदर आप लोगों को मोशन ब्लर मिल जाएगा, उसको सिलेक्ट करके इरेजर पे चले जाना है। एंड यहाँ पर गाइज आप लोगों को रेंडर टेक्स्ट एंड यहाँ पर जो रिएक्शन वाला इमेज है उसके ऊपर से आप लोगों को बस इरेज कर लेना है, ठीक है। बाकी का पार्ट आप लोगों को ब्लर ही रहने देना है। एंड इतना काम करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएगा ए आई एनहेंस करके, उसके ऊपर चले जाना है एंड इसको आप लोगों को सिलेक्ट कर लेना है।
एंड भाई लोग ये टूल आपके थंबनेल का क्वालिटी नेक्स्ट लेवल कर देगा। एंड इतना काम करने के बाद आपके थंबनेल को आपको सेव कर लेना है।